में सर्चिंग जारी है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने आरोप लगाया है कि कांग्रेस की सरकार ने जनता से शराबबंदी का वादा कर जनादेश लिया था, लेकिन आज इसी पार्टी के राज में 2000 करोड़ के शराब घोटाले से छत्तीसगढ़ शर्मसार हो गया है। मतदाताओं ने सोचा भी नहीं था कि शराबबंदी का वादा करने वाली कांग्रेस शराब से लूट के कीर्तिमान रचेगी। श्री साव ने पत्रकारों से चर्चा में कहा कि ईडी ने कांग्रेस नेता और रायपुर के महापौर एजाज ढेबर के भाई अनवर ढेबर को गिरफ्तार कर 2000 करोड़ से अधिक के शराब घोटाले का खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि इस खुलासे से जो तथ्य मिले हैं वह हमें न केवल शर्मिंदा करता है बल्कि सोचने पर विवश करता है कि क्या कोई चुनी हुई सरकार इस बेदर्दी से अपने ही मतदाता को लूट सकती है, उसके भरोसे को भी तार तार कर सकती है। वहीं इस मामले में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आरोप लगाया कि ईडी के माध्यम से राज्य सरकार को बदनाम करने की साजिश रची जा रही है। उन्होंने कहा कि जैसे जैसे चुनाव आएगा, ईडी और आईटी अस्थायी रूप से छत्तीसगढ़ में रहकर नए नए षड्यंत्र करेंगे। उन्होंने कहा कि शराब कॉरपोरेशन के माध्यम से शराब बिक्री की नीति भाजपा शासनकाल में बनी थी। 2017-18 में आबकारी मद से 3,900 करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई। कांग्रेस शासनकाल में यह बढ़कर 6,000 रुपए करोड़ हुआ, जो दर्शाता है कि इसमें किसी प्रकार का घोटाला नहीं हुआ है। ईडी का आरोप सरासर गलत है।
में आबकारी मद से लगभग 3,900 करोड़ की प्राप्ति हुई। जब से नीति बनी, क्योंकि भाजपा शासनकाल में नीति बनी, और तब से उनतालीस सौ करोड़ रुपया उस समय एक वर्ष में आया था। हमारे शासनकाल में ये आंकड़े बढ़े हैं और उनतालीस सौ करोड़ लगभग चार हजार करोड़ कह सकते हैं, अब वो बढ़ के छः हजार करोड़ हुआ है। दूसरी बात यह है कि 2017 में जो शराब जो व्यवसाय से संबंधित डिस्टिलर है, अधिकारी है, परिवहन करता है, प्लेसमेंट एजेंसी है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। कई बार मुझे कहा गया कि आ, इसमें ये वही लोग हैं, लेकिन हमने उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया। और आबकारी में जो निरंतर वृद्धि है वो दर्शाता है कि किसी प्रकार के तथाकथित घोटाले के कारण के राज्य के शराब के राजस्व में कमी का जो आरोप ईडी ने जो लगाया है वो पूर्णतः मनगढ़ंत है।
मुख्यमंत्री ने कहा कि कैग तो भारत सरकार का विभाग है। कैग ने छत्तीसगढ़ सरकार के आबकारी विभाग को क्लीन चिट दी है। जब राजस्व में डेढ़ गुना से अधिक वृद्धि हो गई तो ईडी का आरोप तो वैसे ही असत्य साबित हो जाता है।